नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 03 April 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा आर्टिकल है यूक्रेन और रशिया से संबंधित। ये न्यूज़ में क्यों है? अभी यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर है, विदेश मंत्री, वो भारत की यात्रा पर आए। इन्होंने कहा है भारत है वो रशिया और यूक्रेन के मध्य जो युद्ध चल रहा है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। क्या कर सकता है भारत? भारत इन दोनों के मध्य शांति स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। अभी क्या हुआ, स्विट्जरलैंड के द्वारा एक समिट को होस्ट करने की बात की जा रही है। स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड चाहता है कि ग्लोबल पीस समिट में, ग्लोबल पीस समिट में यूक्रेन और रशिया के मध्य जो तनाव चल रहा है उसे किसी भी प्रकार से रोका जाए। ग्लोबल पीस समिट के बारे में बात करें, वैश्विक शिख-, शांति शिखर सम्मेलन के बारे में बात करें, इसे होस्ट कौन करेगा? इसे होस्ट किया जा रहा है स्विट्जरलैंड के द्वारा। इसमें क्या होगा, इसमें यूक्रेन और रशिया के मध्य युद्ध चला रहा है ना, इसे रोकने की कोशिश की जाएगी। दोनों के मध्य शांति वार्ता स्थापित करने की कोशिश की जाएगी। इसमें 10 पॉइंट की एक योजना तैयार की गई है स्विट्जरलैंड के द्वारा। इस 10 पॉइंट पे बात होनी चाहिए, जिसे 10 सूत्री योजना भी कहा जाता है। 10 सूत्री योजना कौन कौन सी है, आपको ये सारी चीज़ें याद रखने की जरूरत नहीं, कौन कौन सी योजना है, क्या क्या है इसमें। आपको सिंपल सी ये चीज़ याद रखनी है कि 10 सूत्री योजना है, इस पॉइंट को आप कहीं यूज़ कर सकते हो। मेंस में अगर कोई आंसर राइटिंग करनी है वहाँ पर ये काम आ सकते हैं। तो ये 10 सूत्री योजना पर कोशिश की जाएगी। कौन कौन सी परमाणु सुरक्षा की बात करते हैं, खाद्य सुरक्षा है, ऊर्जा सुरक्षा है, प्रिजनर को रिहा किया जाना चाहिए, क्षेत्रीय अखंडता है, इन 10 सूत्री योजना पर बात करने की कोशिश की जाएगी। तो ये पूरा आर्टिकल था वैश्विक शिखर सम्मेलन से संबंधित और यूक्रेन और रशिया में जो टेंशन चल रही है उससे संबंधित। मेंस में ये काफ़ी ज़्यादा क-, काम आ सकता है पॉइंट। प्रीलिम में बस इतना ही है कि शिखर सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित किया गया, स्विट्जरलैंड के द्वारा। क्यों ये होस्ट किया गया था? यूक्रेन रशिया के मध्य जो वॉर चल रही है उसे रोकने के लिए ये आयोजित किया गया। 10 सूत्री योजना याद रखनी, 10 सूत्री योजना आपको याद रखने की आवश्यकता है नहीं। चलते हैं हमारे दूसरे आर्टिकल की ओर। दूसरा जो हमारा आर्टिकल है वो कोविनेट से संबंधित है। सबसे पहले देखेंगे कोविनेट न्यूज़ में क्यों है, क्या हुआ है अभी। डब्ल्यू एच ओ ने विश्व में जो आने वाली अगली है ना कोविड कोरोना के समान जो भी भविष्य में आ सकती है, बीमारी आ सकती है कोरोना के समान, उसकी पहचान करने के लिए, उसकी निगरानी करने के लिए और उसे नियंत्रण करने के लिए अलग-अलग जो लैब होती है उस लैब का एक नेटवर्क लॉन्च किया है जिसे कोविनेट कहा जाता है। आपको समझ में आई न्यूज़ क्या है? न्यूज़ भी ये है, डब्ल्यू एच ओ में भविष्य में कोरोना जैसी कोई बीमारी आ सकती है, ठीक है, इन बीमारियों को देखने के लिए, इनकी निगरानी करने के लिए, इनकी पहचान करने के लिए अलग-अलग जो लैब होती है उन लैब का एक नेटवर्क तैयार किया है जिसे कोविनेट कहा गया। ठीक है जी, ये तो थी न्यूज़। अब हम बात कर लेते हैं कोविनेट क्या है। कोविनेट में क्या होगा, विश्व की जो अलग-अलग इंपॉर्टेंट अलग-अलग अच्छी विशेषज्ञ विशेषज्ञ वाली जो लैब होती है इस लैब का एक नेटवर्क है। ये नेटवर्क क्या करेगा? ये मानवों से यानी ह्यूमन से, पशु यानी कि एनिमल से और एनवायरनमेंट यानी कि पर्यावरण से जो भी कोरोना के समान बीमारी आएगी उन बीमारियों की निगरानी करेगी, उनकी पहचान करेगी और उसे रोकने के प्रयास करेगी। तो ऐसी जो लैब होती है, ऐसी लैब का एक नेटवर्क है जिसे कोविनेट कहा जाता है। मतलब कहा जाता नहीं, कोविनेट का नाम दिया गया। तो कोविनेट क्या है? अलग अलग जो लैब होती है, एक लैब का नेटवर्क है। इसमें क्या किया जाएगा? इन सब के मानवों, पर्यावरण और पशुओं के समान, पशुओं के द्वारा जो बीमारी आएगी कोरोना के समान, उनको निगरानी रखने का ये काम करेगी। तो कोविनेट के बारे में सिंपल सी चीज़ ये याद रखना, कोविनेट अलग अलग लैब होती है, अलग अलग प्रयोगशाला होती है, उनका एक नेटवर्क है। यूपीएससी में ऐसे क्वेश्चन आ गया, कोविनेट क्या है? अलग अलग प्रयोगशाला, अलग अलग लैब का एक नेटवर्क है। क्या काम करेगा? भविष्य में जो भी बीमारी आने वाली उसकी निगरानी रखने का काम करेगा। कोविनेट में क्या है? कोविनेट में टोटल 21 देश है। 21 देशों से 36 जो लैब है यानी प्रयोगशाला, उनको आइडेंटिफाई किया गया, उनकी पहचान की गई है। तो 21 देशों से 36 लैब की आइडेंटिफिकेशन की गई। इसमें तीन लैब है वो भारत की है। टोटल 36 लैब है, उसमें तीन लैब है वो भारत की है। अब भारत की कौन कौन सी लैब है इसके बारे में बात करें तो भारत की तीन लैब है। पहली कौन सी है? पहली है ये लैब है, कौन सी है? देखो ये चीज़ याद रखना, council for scientific and industrial research, C S I R, council for scientific and industrial research plus N E E R I, NEERI. NEERI में national environment engineering research institute. तो पहली लैब कौन सी है? Council for council of scientific industrial and research, फिर national environment engineering research institute. पहली लैब ये। उसके बाद में दूसरी लैब कौन सी है? दूसरी लैब है Indian council of medical research and national institute of virology, ये पुणे बेस्ड एक लैब है। तीसरी लैब कौन सी है? तीसरी लैब है translational health science technology institute COVID nineteen. ये तीन लैब है, इनको आइडेंटिफाई किया गया है। कौन कौन सी तीन लैब को आइडेंटिफाई किया गया है? पहली लैब ये है, कौन सी है? औद्योगिक अनुसंधान परिषद, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्था यानी सी एस I R और नीरी। पहली लैब ये, दूसरी पुणे बेस एक लैब है जिसका नाम है Indian council of medical research institute of virology, और तीसरी लैब ये है, कौन सी है? Transnational health science technology institute COVID nineteen. ये तीन लैब है, इनको आइडेंटिफाई किया गया। भारत की तीन लैब है जिनको कोविड कोविनेट में आइडेंटिफाई किया गया है। अब ये क्या बात करेंगे? भविष्य में आने वाले डिजीज के बारे में बात करेंगे, उनके संबंधित ये चर्चा करेंगे, उनमें जो भी बीमारियां हैं उसे किस प्रकार से रोका जा सकता है, उन सब के बारे में ये कोशिश करेंगे। तो इन बीमारियां जो भविष्य में आने वाली बीमारियां उनके बारे में अभी जानकारियां नहीं है, इन बीमारियों को कहा जाता है बीमारी एक्स या डिजीज एक्स कहा जाता है। तो डिजीज एक्स किसे कहा जाता है? डिजीज एक्स ऐसी बीमारियां हैं जो अभी अवेलेबल नहीं। देखो आपने पढ़ा होगा मैथ में एक्स की वैल्यू फाइंड करो, find the value of x.
तो एक्स ऐसा पॉइंट होता है जिसके बारे में अभी कुछ पता नहीं है। आपकी जो एक्स थी पार्ट में चलेगी, पास्ट में चलेगी, तो ऐसी जो चीज़ है जिसके बारे में पता नहीं, या तो वो पास्ट में थी या भविष्य में आ सकती, भविष्य में आ सकती। तो ऐसी बीमारियों को डिजीज एक्स कहा जाता है जिसके बारे में अभी अनुमान नहीं है, भविष्य में आ सकता है। तो ऐसी बीमारियाँ होती है उसे डिजीज एक्स कहा जाता है। तो अभी कहना है, साइंटिस्ट का कहना है, रिसर्चर्स का कहना है कि भविष्य में है ना कोरोना से भी खतरनाक बीमारी आएगी, जो कि एक वायरल डिजीज होगी, जो वायरस से होगी, और ये आरएनए वायरस से होगी। कोई कौन से वायरस से होगी? ये आरएनए वायरस से होगी, और ये जूनोटिक डिजीज होगी, यानी कि एनिमल टू ह्यूमन में कोज करने वाली ये एक बीमारी होगी जो भविष्य में आने वाली है। जूनोटिक रोग होगा ये एक प्रकार का, काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। तो ये पूरा आर्टिकल था हमारा कोविनेट के बारे में। कोविनेट के बारे में आपको सिंपल चीज़ पता होनी चाहिए, ये अलग अलग लैब का एक नेटवर्क है जो भविष्य में आने वाली बीमारियों के बारे में पता लगाएगा। भविष्य में आरएनए से संबंधित कोई बीमारी आ सकती है जो कि जूनोटिक डिजीज होगी, इनके बारे में रिसर्च करेगा, इसे रोकने का काम करेगा। ये कोविड नाइन्टीन के समान ही हो सकती है। डिजीज एक्स क्या होती है? डिजीज एक्स जो भविष्य में आने वाली बीमारियाँ है उसे डिजीज एक्स कहा जाता है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो एलिफेंट कॉरिडोर से संबंधित है, हाथी गलियारों से संबंधित है। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट साइंस जो हमारे पर्यावरण मंत्रालय है, उन्होंने अभी जो असम और अरुणाचल प्रदेश कि यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है इन दोनों राज्यों के, उनको एक आदेश दिया है, निर्देश दिया है कि आप जल्द से जल्द है ना, एक जगह है, कौन सी जगह है? जगह है ये दालुंग सुबनसिरी एलिफेंट कॉरिडोर। ये चीज़ याद रखना, दालुंग सुबनसिरी एलिफेंट कॉरिडोर है। यहाँ पर इस कॉरिडोर को जल्द से जल्द तैयार करो और इससे संबंधित जो प्रपोजल है उसे रेडी करो। क्या न्यूज़ में था? न्यूज़ में ये था कि ministry of environment forest and climate change जो पर्यावरण मंत्रालय है, इसने निर्देश दिया किसको? असम और अरुणाचल प्रदेश के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उनको निर्देश दिया है, जो उनके वन विभाग है उनको निर्देश दिया है कि आप जल्द से जल्द है दालुंग सुबनसिरी हाथी कॉरिडोर है, एलिफेंट कॉरिडोर है, उससे संबंधित जो प्रपोजल है उसे जल्द से जल्द रेडी करो। तो आपको न्यूज़ तो समझ में आ गई है कि आपको दालुंग सुबनसिरी एलिफेंट कॉरिडोर है उससे संबंधित जो प्रपोजल है उसे रेडी करना है। ये तो थी न्यूज़। अब हम एलिफेंट कॉरिडोर के बारे में बात करें, हाथी रिजर्व के बारे में बात करें या हाथी गलियारे के बारे में बात करें, इसमें क्या होगा कि जो हाथियों के जाने का एक रास्ता होता है, एलिफेंट कॉरिडोर क्या होता है? हाथियों के आवागमन का एक रास्ता होता है जिसे एलिफेंट कॉरिडोर कहा जाता है। एक छोटा सा लैंडमास होता है जहाँ से हाथी आवागमन करते हैं, तो उसे कहा जाता है एलिफेंट कॉरिडोर। तो अभी इसमें क्या किया जाता है एलिफेंट कॉरिडोर घोषित करने के लिए अलग अलग जो जगह होती है जहाँ से हाथी आवागमन करते हैं, डेली फिजिकली रूप से आवागमन करते हैं, उस रास्ते का यूज करते हैं, उसे पहचान की जाती है। फिर उसे या तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट घोषित किया जाता है या कंजर्वेशन रिजर्व का पार्ट घोषित किया जाता है। तो एलिफेंट कॉरिडोर ऐसी जगह होती है जहाँ से हाथी आवागमन करते हैं और इसके तहत इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट घोषित किया जाता है या कंजर्वेशन रिजर्व का। इसका पार्ट घोषित क्यों किया जाता है? क्योंकि इसे लीगल स्टेटस मिल जाता है, बाद में इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, इसलिए इसे लीगल स्टेटस देने के लिए इसे घोषित किया जाता है। इसे किसके तहत घोषित किया जाता है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है नाइनटीन सेवेंटी टू, उन्नीस का वन्यजीव अभ्यारण्य अधिनियम है, उसके तहत इसे जो हाथी कॉरिडोर होता है, हाथी गलियारा है, वो घोषित किया जाता है। तो एलिफेंट कॉरिडोर कौन से एक्ट के तहत घोषित किया जाता है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इसे घोषित किया जाता है। ये चीज़ याद रखना, कौन से एक्ट के तहत घोषित किया जाता है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इसे घोषित किया जाता है एलिफेंट कॉरिडोर। ये है ब्रह्मपुत्र रिवर, इसकी जो एक ट्रिब्यूटरी यानी सहायक रिवर जिसका नाम है सुबनसिरी। सुबनसिरी किसकी सहायक रिवर है? ये ब्रह्मपुत्र की सहायक रिवर है। ठीक है जी, ये चीज़ याद रखना। यहाँ पर एक प्रोजेक्ट डेवलप किया जा रहा है। कौन सा प्रोजेक्ट है? हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है। इसमें है ना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाएगी। अब इस प्रकार के प्रोजेक्ट से इन्वायरमेंट को काफ़ी नुकसान होता है, यहाँ से बाढ़ आ सकती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, वो भी नुकसान हो सकता है। तो इससे क्या होगा, हाथी होते हैं उनकी जान जा सकती है। अलग अलग रिसर्चर्स का कहना है कि इससे हाथियों को काफ़ी नुकसान हो सकता है, इसीलिए इस प्रकार के कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं ताकि हाथियों को नुकसान ना हो और इनके चलने के लिए एक अलग व्यवस्था हो। तो ये कॉरिडोर इसी प्रकार इसी उद्देश्य से बनाया जा रहा है। तो इसी पर यहाँ पर एक बिजली योजना बनाई जा रही है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। इसके कारण इनको काफ़ी नुकसान होगा। किसको? हाथियों को काफ़ी नुकसान होगा। ये सुबनसिरी रिवर के बारे में भी देखा, ये ब्रह्मपुत्र की सहायक रिवर है, ट्रिब्यूटरी है, काफ़ी महत्वपूर्ण रिवर है। तो ये इनके बारे में देखा। एलिफेंट कॉरिडोर के बारे में बात करें तो भारत में है ना टोटल जो एलिफेंट कॉरिडोर है उसमें सर्वाधिक जो एलिफेंट कॉरिडोर है वो कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। भारत में जितने भी जो एलिफेंट कॉरिडोर है, ठीक है, उनमें सबसे ज़्यादा एलिफेंट कॉरिडोर कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। कितने हैं टोटल पश्चिम बंगाल में? छब्बीस कॉरिडोर है पश्चिम बंगाल में, जो कि टोटल का सत्रह परसेंट भाग है वो पश्चिम बंगाल में। फिर अलग अलग रीजन में है, तो अलग अलग रीजन जैसे पश्चिम नॉर्थ ईस्ट में भी है, नॉर्थ इंडिया में भी अलग अलग रीजन में एलिफेंट कॉरिडोर है। सबसे ज़्यादा एलिफेंट कहाँ है? ये कर्नाटक में। सबसे ज़्यादा एलिफेंट है वो कर्नाटक में, और सबसे ज़्यादा एलिफेंट कॉरिडोर कहाँ है? वो पश्चिम बंगाल में है। तो ये हमारा आर्टिकल था एलिफेंट कॉरिडोर से संबंधित। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आपसा के बारे में, ठीक है, आसपा के बारे में। ये न्यूज़ में हमने कल परसों भी देखा था कि जम्मू कश्मीर में आसपा है उसे हटाया जा रहा है, इससे संबंधित न्यूज़ में देखा था। आज फिर है वो अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में आसपा का विस्तार किया जा रहा है, एक्सटेंड किया जा रहा है, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो आपसा के बारे में हमने देखा था ना, तो इसके बारे में फिर से देख लेते हैं। देखो, इस अधिनियम को कब लाया गया था, जो आसपा कानून है इसे कब लाया गया था? इसे लाया गया था 1942 में, 1942 में पहली बार लाया गया था। क्यों लाया गया था? क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, उसे दबाने के लिए, भारत छोड़ो आंदोलन को दबाने के लिए 1942 में इसे लाया गया था। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में बाद में तो अंग्रेज चले गए तो उसे हटा दिया गया था, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जवाहरलाल नेहरू की गवर्नमेंट थी आफ्टर इंडिपेंडेंस, इसे वापस लाया गया था। तो और 1948 में वापस उन्नीस सौ सैंतालीस में वापस लाया गया था। उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार इसे लागू किया गया था असम और अरुणाचल प्रदेश में। इसका नाम भी असम और मणिपुर था, वो इसका नाम था, बाद में इसका नाम भी चेंज कर दिया गया और आपसा रख दिया गया था। ये एक्ट है ना, इसके बारे में। अब इसे कहाँ लागू किया जाता है? इसे लागू किया जाता है अशांत एरियाज होता है ना, जो ऐसे एरिया होते हैं जो डिस्टर्ब एरिया होते हैं, अशांत क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर इसे लागू किया जाता है। तो ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर अशांति बहुत ज़्यादा है, उन्हें दबाने के लिए, अशांत एरिया को पीस मेंटेन करने के लिए इसे लागू किया जाता है।
अब इसमें अशांत एरिया किसे कहा जाता है, इसके बारे में भी परिभाषा दी गई है। ऐसे एरिया हो जहाँ पर धर्म यानी रिलीजन, नस्लीय भेदभाव यानी कि जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन उस आधार पे, या जाति और समुदाय, इन आधार पर मतभेद चल रही हो और इसके कारण क्या होता है, विवाद हो जाए, इस विवाद के कारण जो वो एरिया होता है उसे अशांत एरिया घोषित किया जा रहा है। इन सब आधार पर धार्मिक है, नस्ल है, जाति है, इन सब के आधार पर भेदभाव होते हैं, मतभेद होते हैं, इनके कारण क्या लड़ाई हो जाती है, दंगे हो जाते हैं, जिसे अशांत एरिया घोषित कर दिया जाए। एक बार किसी एरिया को अशांत एरिया घोषित किया जाएगा तो वहाँ पर आसपा को लागू कर दिया जाएगा। बिना अशांत एरिया इसे लागू नहीं किया जा सकता। जब किसी रीजन को अशांत एरिया घोषित किया जाता है तभी इसको लागू किया जाता है। फिर इसमें अलग अलग भाषाओं के आधार पर इसे लागू किया जाता है। और इसे लागू कौन करता है, बस किसके द्वारा इसे आसपा घोषित किया जाता है, तो एक तो केंद्र सरकार के द्वारा इसे घोषित किया जाता है। फिर राज्य की बात करें तो राज्य में राज्यपाल द्वारा इसे घोषित किया जाता है, गवर्नर होता है उसके द्वारा घोषित किया जाता है। फिर यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश होते हैं तो वहां पर क्या होते हैं, प्रशासक होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, उनके द्वारा ये घोषित किया जाता है। तो केंद्र के द्वारा, राज्यपाल के द्वारा और यूनियन टेरिटरी में प्रशासकों के द्वारा जो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं उनके द्वारा ये घोषित किया जाता है। इसमें जो हमारी सशस्त्र बल होते हैं, जो आर्म्ड फोर्सेस होती है, उनको कुछ स्पेशल पावर भी मिल जाती है। क्या पावर मिलती है, वो किसी को शूट भी कर सकते हैं, अगर कोई ये जो एक्ट है उसका उल्लंघन कर रहा है तो गोली मार दी जाती है, उसको ओपनली गोली मार दी जाती है। फिर बिना किसी वारंट के वहाँ पर जांच की जा सकती है, गिरफ्तारी की जा सकती है, उचित संदेह के आधार पर गिरफ्तारी की जा सकती है। फिर कोई ऐसी जगह है जहाँ पर हथियार वगैरह का प्रयोग हो रहा है तो उसे डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। फिर इस पर जो कानूनी है ना, मतलब न्यायिक कार्रवाई नहीं हो सकती है। अगर कहीं किसी एरिया में आसपा लगा दिया गया है, उसके बाद में कोई गतिविधि हुई है, तो आप कानून में, आप न्यायालय में जाके ये नहीं बोल सकते कि इस पर कार्रवाई की जाए, तो न्यायालय की कार्रवाई यहाँ पर नहीं की जाएगी। पाँच से ज़्यादा भीड़, लोगों की भीड़ है तो उसे रोका भी जा सकता है आसपा के तहत। तो ये हमारा आर्टिकल था आसपा से संबंधित। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है मुस्क बूजड़ी चावल के बारे में। तो इसके बारे में इतनी चीज़ याद रखना, न्यूज़ याद रखने की जरूरत नहीं है। मुस्क बूजड़ी चावल सबसे पहले कहाँ उगाए जाते हैं, जम्मू कश्मीर में। क्या विशेषता है, ये काफ़ी सुगंधित होते हैं, मोटे होते हैं और काफ़ी फेमस भी चावल है। इसका यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और ये कहाँ उगाए जाते हैं, जम्मू कश्मीर में, जो संगा में, पंजना में, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर ये उगाए जाते हैं। तो मूस्क बूजड़ी चावल के बारे में याद रखना, जो जम्मू कश्मीर में उगाए जाते हैं, अभी काफ़ी फेमस हो रहे हैं। मूस्क बूजड़ी चावल कहाँ होते हैं, जम्मू कश्मीर, बस इतनी चीज़ याद रखना। मूस्क बूजड़ी चावल कहाँ होते हैं, जम्मू कश्मीर में, बस इतनी चीज़ याद रखना। ठीक है जी, चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो हीट वेव से संबंधित है। न्यूज़ में क्यों है, अभी जो इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, भारतीय मौसम विभाग है, उन्होंने पश्चिमी राजस्थान में अलग अलग जगहों पर हीट वेव को ऑब्जर्व किया और इसकी घोषणा कर दी है। तो न्यूज़ खास महत्वपूर्ण है नहीं, हम बात कर लेते हैं हीट वेव के बारे में। हीट वेव क्या होती है, जो गर्मी है ना औसतन तापमान से ज़्यादा हो जाती है तब उसे कहा जाता है हीट वेव। हीट वेव के लिए अलग अलग मानक होते हैं, अलग अलग जो टेम्परेचर होते हैं उस आधार पर हीट वेव घोषित की जाती है। जब प्लेन एरिया के बारे में बात करें, जो एरिया शांत है, मैदानी भाग है, वहाँ पर जो जब गर्मी है उसका टेम्परेचर है, जो गर्मी है ना हीट, उसका टेम्परेचर कितना हो जाता है, सैंतीस डिग्री से लेके चालीस डिग्री तक टेम्परेचर होता है प्लेन एरिया में, तब वहाँ पर हीट वेव घोषित की जाएगी कि अब यहाँ पर हीट वेव है।
और जो पहाड़ी हिली रीजन है वहाँ पर 30 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर होता है पहाड़ी रीजन में, तब वहाँ पर उसे हीट वेव घोषित की जाएगी उस एरिया में। तो अलग अलग जैसे मैदानी भाग है तो वहाँ पे सैंतीस से चालीस, पहाड़ियों का भाग है वहाँ पर चालीस डिग्री टेम्परेचर आने पर हीट वेव घोषित की जा सकती है। दिल्ली का जो टेम्परेचर होगा वहाँ पे उतार चढ़ाव होगा, वो चार से पाँच डिग्री उतार चढ़ाव होगा, कभी चार पाँच पाँच डिग्री बढ़ गया काफ़ी कम हो गया, कभी बढ़ गया कभी कम हो गया, ऐसे दो बार होता है तो वहाँ पर हीट वेव घोषित की जाती है। अब इसके लिए अलग अलग मापदंड भी अपनाए जाते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि सापेक्ष आर्द्रता है ना, उसको भी अपनाना चाहिए। अभी है सापेक्ष आर्द्रता को अपनाया नहीं जाता है। सापेक्ष आर्द्रता क्या होता है, जिसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी कहा जाता है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है, ये जो कुछ जी जगह मान लो ये जगह है, ठीक है, यहाँ का टेम्परेचर है ना, यहाँ पर जो आर्द्रता है वो सौ परसेंट आ सकती है। टोटल आर्द्रता कितनी आ सकती है, सौ परसेंट। एक जगह मान लो यहाँ पर टोटल सौ आदमी बैठ सकते हैं, अभी यहाँ पर कितने आदमी बैठे, चालीस आदमी बैठे हैं, तो ये हो गया यहाँ पर इसकी रिलेटेड ह्यूमिडिटी होती है। यानी कि टोटल जितनी कैपेसिटी है वो अलग उसको साइड में कर दो, अभी यहाँ पर बैठे कितने, उसको कहा जाता है रिलेटेड ह्यूमिडिटी। इन्वायरमेंट में कितनी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए उसके स्थान पर अभी कितनी ह्यूमिडिटी है, इन्वायरमेंट में ह्यूमिडिटी का परसेंटेज क्या है, उसे कहा जाता है सापेक्ष आर्द्रता कहा जाता है या रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहा जाता है। ह्यूमिडिटी का मतलब होता है आर्द्रता, इन्वायरमेंट में आर्द्रता कितनी है, नमी कितनी है, उसे आर्द्रता कहा जाता है, और इसका परसेंटेज कितना है इसे कहा जाता है सापेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। अब सापेक्ष आर्द्रता हमने देख लिया। अब सापेक्ष आर्द्रता होती है ना, उसके आधार पर भी हम है ना हीट वेव को घोषित कर सकते हैं, ऐसा कहना कुछ रिसर्चर का। क्यों होता है? क्योंकि सापेक्ष आर्द्रता है वो हीट वेव को कम करने की कोशिश करती है। हमारे शरीर में जो पसीना होता है ना, पसीना क्या करता है, हमारे शरीर को ठंडा करने की कोशिश करता है। अगर पसीना आएगा तो आपकी जो अंदर जो गर्मी होगी वो गर्मी कम हो जाएगी। सापेक्ष आर्द्रता सेम करती है। सापेक्ष आर्द्रता क्या करती है, जो गर्मी होती है ना आपके जो आस आसपास में जो गर्मी है, एनवायरनमेंट में जो गर्मी है, उसे कम करने की कोशिश करती है। सापेक्ष आर्द्रता या रिलेटिव ह्यूमिडिटी गर्मी कम करने की कोशिश करती है। तो कुछ रिसर्चर का कहना है रिसर्चर का कहना है कि सापेक्ष आर्द्रता को भी मानना चाहिए। आप हीट वेव को जब कैलकुलेट करते हैं तो इसको भी अपनाना चाहिए, क्योंकि ये गर्मी को कम करने की कोशिश करती है। एक थ्योरी दी जाती है गीले बल्ब की थ्योरी, ठीक है, वेट बल्ब है ना थ्योरी दी जाती है। उसमें क्या होता है, वेट बल्ब क्या होता है कि आर्द्रता है वो कितनी गर्मी को कम कर सकता है, ये आर्द्रता है ये गर्मी के कितने लेवल को कम कर सकता है, टेम्परेचर को कितना कम कर सकता है, जिसे कि वेट बल्ब थ्योरी कहा जाता है। तो इसलिए इसे भी अपनाना चाहिए। अलग अलग मौसम में अलग अलग गर्मी होती है, उसे वेट के हिसाब से कम किया जा सकता है। हीट वेव होता है जो ह्यूमन बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होता है, मानव स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है और इसे कम करने की कोशिश की जानी चाहिए। ये हीट वेव कहाँ देखने को मिलती है, जहाँ उष्णकटिबंधीय रीजन हो, जहाँ पर ट्रॉपिकल रीजन हो, वहाँ पर ये देखने को मिलता है। रेगिस्तानी जो रीजन हो तो रेगिस्तानी जहाँ पे डेजर्ट वगैरह ज़्यादा हो वहाँ पर भी हीट वेव देखने को मिलती है। जहाँ पर टेम्परेचर हो सामान्य से ज़्यादा हो उसे हीट वेव कहा जाता है, टेम्परेचर सामान्य से ज़्यादा हो।
तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था हीट वेव से संबंधित। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो आठ कोर सेक्टर के बारे में, हमने कल भी देखा था कोर सेक्टर में वृद्धि देखी गई है, इसलिए न्यूज़ में। तो न्यूज़ तो हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं, हमारे लिए आठ कोर सेक्टर महत्वपूर्ण हो जाता है। कोर सेक्टर क्या होते हैं? कोर यानी मुख्य सेक्टर, ऐसे सेक्टर होते हैं जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, जिसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो। तो हमारी इकोनॉमी में, हमारी अर्थव्यवस्था में ऐसे सेक्टर जिसकी भूमिका बहुत ज़्यादा हो, जिसका महत्व बहुत ज़्यादा हो, उसे कोर सेक्टर कहा जाता है। तो अभी आठ कोर सेक्टर घोषित किए गए हैं। कौन कौन से आठ सेक्टर घोषित किए गए हैं? जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी है, रिफाइनरी प्रोडक्ट है, क्रूड ऑयल है, कोल है, सीमेंट है, नेचुरल गैस है और फर्टिलाइजर है। इन सबको हमारी इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिसिटी है, इन सबको कोर सेक्टर घोषित किया गया है। इनका जो टोटल वैल्यू है ना वो चालीस परसेंट है। ये जो टोटल है चालीस परसेंट भूमिका निभाते हैं हमारी पूरी इकोनॉमी में। तो इनका वेटेज कितना? चालीस परसेंट। यूपीएससी पहले तो क्वेश्चन पूछ सकती है, एक बार दो बार क्वेश्चन पूछ चुकी है। एक बार पूछा था कि कौन कौन से कोर सेक्टर आते हैं, तो ये आठ core sector, electricity, fertiliser, coal, crude oil, cement है, नेचुरल गैस है, फर्टिलाइजर। फिर इसके बाद में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था इनका वेटेज क्या है, किसके अकॉर्डिंग, मतलब असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो यूपीएससी अलग अलग क्वेश्चन पूछ सकती है, डिसेंडिंग ऑर्डर पूछ सकती है, असेंडिंग ऑर्डर पूछ सकती है। तो वो सारी चीज़ें पता होना चाहिए। ऐसे पूछ लेगी चार कोर सेक्टर दिए जाएंगे, इसमें सबसे ज़्यादा भार किसका है, इलेक्ट्रिसिटी का है, स्टील का है, रिफाइनरी प्रोडक्ट का है, इसमें सबसे ज़्यादा भार किसका है, चालीस परसेंट है। इसे लागू कौन करता है, इसे जारी किसके द्वारा किया जाता है, तो ये सारी चीज़ें यूपीएससी पूछ सकती है। अब इस, अब हम बात करेंगे इसे लागू कौन करता है, मतलब ये मंथली बेस पे हर बार आता है, हर महीने इसकी रिपोर्ट आती है कि कोर सेक्टर में क्या चल रहा है। तो इसे कौन जारी करता है कोर सेक्टर को, इसे जारी किया जाता है office of economic adviser. Economic adviser की जो ऑफिस है उसके द्वारा इसे रिलीज किया जाता है हर साल। आर्थिक सलाहकार जो, जो ऑफिस है उसके द्वारा इसे जारी किया जाता है। ये आता है उद्योग संवर्धन एंड आंतरिक व्यापार विभाग होता है डीपीआईटी के अंतर्गत। डीपीआईटी क्या है? Department for promotion and industry trade है, इसके अंतर्गत आता है ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर। और डीपीआईटी किसके अंतर्गत आता है? ये कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो कोर सेक्टर को जो रिपोर्ट आती है इसे जारी कौन करता है? ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर द्वारा जारी किया जाता है। ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर किसके अंतर्गत आता है? डीपीआईटी के अंतर्गत आता है। ये डीपीआईटी किसके अंतर्गत आता है? ये कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। फिर औद्योगिक उत्पाद सूचकांक के बारे में बात करें, आईआईपी के बारे में बात करें, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इसके बारे में बात करें तो ये क्या होता है? ये हमारे बताता है, ये एक संकेत है, यानी कि इंडिकेटर है कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो किस प्रकार से काम कर रही है, उसमें क्या वृद्धि हो सकती है, भविष्य में क्या इसमें ग्रोथ देखने को मिल सकती है, इसके बारे में ये काम करती है आईआईपी। तो आईआईपी के बारे में ये चीज़ पता होना चाहिए। कोर सेक्टर देख लिए हमने, आठ कोर सेक्टर होते हैं, उसकी असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर आपको पता होनी चाहिए। फिर हमने आईआईपी के बारे में देखा, इसे रिलीज कौन करता है, ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर, जो कि डीपीआईआईटी के अंतर्गत आता है, जो कि कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इस पे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much.